देश में 400 सीट जीती जाए हमारा मिशन है कि बिहार के अंदर भी 40 सीटें हम जीते हैं इसके लिए हर सीट हमारे लिए महत्पूर्ण है हमने महागटवंदन को दोनों जगा प्राजित किया उसके बाद राश्ट्रिय द्रग्जी का ये दोड़ा है नमस्कार आप देख रहें लाइफ सिटीज मैं हूँ आपके स्ताश शिवम बीजेपी के राश्ट्रिय अध्यक जेपी नड़ा कल एक दिवसीय दोरे पर बिहार आ रहे हैं आपको बता दे कि कल वो वैसाली जिले में एक बड़ी जन्सभा को संबोधित भी करेंगे ऐसे में बिहार सरकार के पुर्व मंत्री और बीजेपी के राश्ट्री प्रवक्ता सहनवाज हुसैन ने बड़ा बयान दिया है और उन्होंने सावत तोर पे कह दिया है कि 2024 लोग सबाचुनाव में बीजेपी जो है बिहार में 40 की 40 सीट जीतने जारी है क्या कुछ कह रहे हैं सहनवाज हुसैन पहले आप वो सुनें बारती जंदा बाड़ी के रास्टिय द्रक्षे श्री जगत प्रकाश नड़ा जी कल वैशाली आएंगे और वैशाली में उनका वो लोकसभा का प्रवास होगा हमारा मिशन है कि देश में 400 सीट जीती जाए हमारा मिशन है कि बिहार के अंदर भी 40 सीटें हम जीते हैं इसके लिए हर सीट हमारे लिए महत्पूर्ण है और उस पर हम लोग काम कर रहे हैं और यही वज़ा है कि राश्टिय अद्दक जी का ये दोड़ा इत्यासिक है क्योंकि पिछली बार जब वो आये थे तब हमारी गठवंदन की सरकार थी लेकिन अब जब वो आ रहे हैं तो वो सरकार बदली है लेकिन उसके बाद सारी प्रिस्टिती भी बदली अभी राश्टिय अद्दक जी का ये दोड़ा कुरहनी और गोपाल गन जीतने के बाद भारती जंता पार्टी और बिहार उस जैश्न में है कि हमने महागठवंदन को दोनों जगा प्राजित किया उसके बाद राश्टिय अद्दक जी का ये दोड़ा है और इस दोड़े में बहुत उत्सा है लोग सभा में भी हम लोग बिहार की 40 से 40 40 की 40 सीटों पर मेहनत कर रहे हैं और सब जगा वी जे पता का फैराने की कोशिश कर रहे हमें पूरी उमीद है कि जिस तरह हम कुरहनी और गुपाल गन जीते उसी तरह लोग सभा में भी पिछले बार हम लोग नरंद के नाम पर उन 40 सीट जीते थे और इस बार एक सीट जो बच गई थी वो भी जीतेंगे 40 की 40 सीटों पर हमने मेहनत शुरू कर दिये और जीतेंगे तो सरकारी यात्रा है जो हुआ कि लिए वह सरकार की यत्रा ओसमें जैसे राहूल जी निकले हुएए भारत जो य्यात्रा पर वह यात्रा जो है वह कंग्र्स पर्टी की यात्रा हम लोग तो सुबह से साम बीजेपी अफिस आजए हमारा एक नेता भी चैन से नहीं बेटता हम लोग तो रोज या हम बताएं मेरी मोतिहारी की यात्रा है तो हम लोग तो हमारा वरकर चुनाओ के वक्त में नहीं जगता है भारती जनता पार्टी ट्विंटी फॉर इंटू सेवन काम करती है और हमारे कारकरता बूत से यानि यह पन्ना परमुक से लेके राष्ट्रिय दक्स तक बड़ाबर मे यात्रा है तो पहले भी शराब बंदी के विशे को लेकर कई जगा यात्रा उनकी हुई थी वो सरकारी यात्रा थी अभी शायद सरकार की तरफ से ही वो जा रहे हैं जिसमें सामने जीविका दीदी बैठी होंगी मंच पर मंत्री लोग बैठे होंगे और उसमें वो शराब पंदी और अनविश्य पर बोलेंगे तो सरकार में हैं तो तो जाना ही चाहिए सब्ज़ेगा उनको पिछले 35 आप देख लिए लालू जी और नितिश जी मिलके सरकार तो उन्हीं की हम लोग तो सही होगी दल थे उसमें जो मुखमंतरी होता उसी के नाम से सरकार जानी जाती है तो पहले लालू जी राबरी जी की सरकार फिर नितिश कुमार जी की सरकार जो समस्या का हल हुआ उसका क्रेडिट तो लेती है वो सरकार दोनों मिलकर लेकिन जो समस्या बची हुई है उसका जिम्मा कौन लेगा उसका निराकरन हम जरूर करेंगे जब 2025 में हम लोग सरकार में आएंगे तो आपने साफ तोर पे सुना जहां एक तरफ कल भारतिय जन्ता पार्टी के राश्ट्री अध्यक जेपी नड़ा बिहार आ रहे हैं इसको लेकर भी सहनवाज हुसैन ने अपना ब्यान दिया है और उन्होंने साफ तोर पे कह दिया है कि 2024 लोग सबा चुनाव में पुरे देश में भारतिय जन्ता पार्टी 400 सीट जीतने जा रही है वही मुख मंतरी नितीश कुमार बिहार यात्रा पर निकलने वाले हैं उस पर भी सैनवाज हुसैन ने अपना ब्यान दिया है बढ़ाल अब बने रहा है हमारे साथ अगर आपने हमारे चानल को सब्सक्राइब ने किया है तो जल से जल सब्सक्राइब कर ले धन्यवाद